आपने जो सवाल पूछा ये बिल्कुल गोदी मीडिया वाला सवाल था आपका। आप अगर भाजपा ये कह रही है कि मोदी राज के अंदर किसानों की आय दुगनी हुई है तो ये किसान आत्महत्या किस कर रहे हैं, वो किसके राज में कर रहे हैं? ये सवाल आप एक बार bjp से भी पूछिएगा।
जी। नमस्कार, मेरा नाम ज्योति है और आप देख रहे हैं the thinker TV. तो हमारे साथ जुड़ रहे हैं कुणाल जी, और जो अपने बारे में थोड़ा हमारी ऑडियंस को अपना परिचय बताएंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद ज्योति जी, और मैं आपका धन्यवाद देता हूँ, the thinker TV का भी, चैनल का भी धन्यवाद करता हूँ जो आपने अपना कीमती समय निकाल कर मेरे को अपने चैनल में, स्टूडियो में बुलाया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मेरा नाम कुणाल गांधी है और मैं संयुक्त किसान मजदूर संगठन का राष्ट्रीय सचिव हूँ, युवा प्रकोष्ठ का। और किसानों के निरंतर जो आंदोलन चले हैं उनमें सभी में मैंने लगभग लगभग भाग लिया है और किसानों की आवाज़ को उठाने का काम किया है।
जी। जी। अच्छा, तो मुझे आपसे ये पूछना है कि जो अभी एमएसपी को लेकर मतलब अ, का, मतलब जो किसान है वो लगातार मांग कर रहे हैं कि एमएसपी पे एक कानूनी गारंटी होनी चाहिए, तो आप, आपका क्या मत है उस चीज़ को लेकर?
देखिए, किसान जो मांग कर रहे हैं वो बिल्कुल जायज़ मांग कर रहे हैं। प्रत्येक व्यक्ति को लोकतंत्र, लोकतांत्रिक अधिकार प्राप्त है, वो अपनी मांगों को लेकर सरकार से अपनी मांग कर सकता है।
जी।
और इस देश के अंदर जब आज़ादी मिली तो आंदोलनों के माध्यम से ही आज़ादी मिली और लोकतांत्रिक तरीके से, गांधीवादी तरीके से, जिस तरीके से किसान अपनी मांग को रख रहे हैं, मुझे लगता है कि सरकार को उनकी मांग मांगनी, मान लेनी चाहिए और ये एमएसपी का जो कानून है उसे तत्काल प्रभाव से लागू कर देना चाहिए।
हम्म। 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 तो वहीं आप अगर देख रहे होंगे तो भाजपा के कई बड़े नेता हैं जो हमें बोल रहे हैं कि जो किसान है वो किसान नहीं है, वो एक खालिस्तानी, अ, मतलब जो संगठन है उसको प्रमोट कर रही है, उसकी वो है। तो आपको क्या लगता है उसको लेकर?
<laughs> ये bjp के जो नेता हैं ये झूठ की दुकान है, ठीक है।
हम्म। हाँ, तो
और अगर इस तरीके के ये बयान दे रहे हैं तो इस देश के अंदर एक हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, जब ये पीछे कानून की बात चली थी तो उन्होंने आकर के टीवी पे हाथ जोड़कर कहा था कि शायद मेरी तपस्या में या कोई कमी रह गई है।
हम्म। हम्म।
अगर इस तरीके के वो लोग होते तो मोदी जी आकर इस तरीके के टीवी पे आकर के धरने को समाप्त करने की घोषणा करने के पर्पस से, कानून को वापस लेने की पर्पस से, वो ये बात टीवी पर आकर नहीं कहते।
जी।
तो ये तो बिल्कुल साफ कर दिया है कि अगर मोदी जी आकर के टेलीविज़न पे इतनी बड़ी बात कह रहे हैं तो इसका मतलब क्या है कि केवल और केवल उनको तरह तरह की बातें बदनाम करने के लिए की कही जा रही हैं, ऐसा कुछ है नहीं।
जी।
वैसे
अच्छा, तो आपको लगता है कि, आपको क्या लगता है कि स्वामीनाथन जो रिपोर्ट थी उस पे, उस पे मतलब, अ, सरकार को ध्यान देना चाहिए या फिर, अ, नहीं, मतलब क्या आपका क्या मत है उस?
जिस तरह से आप मेरे से ये सवाल कर रही हैं, मैं चाहता हूँ आप भाजपा वालों से एक बार ये पूछे कि जो स्वामीनाथन की रिपोर्ट है वो वेबसाइट से कैसे हटी, वो क्यों हटी, क्या वजह रही।
हम्म।
ये सवाल आप एक बार bjp से भी पूछिएगा, वो आपको बताएंगे कि उनके मन में क्या है और मुंह में क्या है।
जी। जी।
वो किसान हित के कभी काम नहीं करा उन्होंने कोई देश में।
वहीं आप देखेंगे तो मोदी सरकार ने कहा है कि उन्होंने किसानों की आय वो दुगनी करी है इन दस सालों में। तो आपका क्या मत है कि किसान अब पहलों के मतलब पह, कांग्रेस के मुकाबले अब ज़्यादा मतलब समृद्ध हुए कि नहीं हुए?
अगर भाजपा ये कह रही है कि मोदी राज के अंदर किसानों की आय दुगनी हुई है, तो ये किसान आत्महत्या किस कर रहे हैं, वो किसके राज में कर रहे हैं? मोदी जी ने कहा था किसानों की दोगुनी आय की बात करी, पर हाँ मैं ये ज़रूर कहूँगा कि किसानों की आय दोगुनी तो नहीं हुई, पर किसान आत्महत्याएं बढ़ी हैं, किसानों पे अत्याचार बढ़ा है, किसानों का जो फसल का जो दाम मिलना चाहिए था वो उस हिसाब से नहीं मिल रहा है।
और ये जो अब आप देख रहे होंगे कि जो सिंघु बॉर्डर है वहाँ पर बड़ी संख्या में किसान आंदोलन कर रहे हैं। आपको क्या लगता है कि वो आ, मतलब सही कर रहे हैं? वहीं अगर आप देखें तो वहीं जो केंद्र सरकार है उसका रुख ये है कि वो जो आ, किसान आ रहे हैं उनको रोकने के लिए वहाँ पर जो कीले वगैरह लगाई गई थी उन्हें रोकने के लिए वहाँ पर कई आंसू गैस के गोले छोड़े गए थे, जिसमें कि एक से दो किसानों की मौत भी हो गई थी, जिसमें एक युवा भी था, जो युवा किसान था उसकी भी मौत हो गई थी।
बड़ा दुख का विषय है कि आज देश का जवान और देश का नौजवान आमने सामने है। ये सत्तर सालों की इनकी पहली बार ऐसा हुआ है कि जब सीमा पे खड़ा हुआ जवान और खेत में करता किसान आमने सामने है। ये ऐसा सत्तर सालों में कभी नहीं हुआ। ये बहुत दुख का विषय है। और जब एक युवा की इस तरीके से हत्या हो जाती है तो बड़ी मन को पीड़ा होती है, क्योंकि इस देश का जो युवा है वही भविष्य है।
आ, किसानों की मांग है कि लखीमपुर खीरी में जो bjp नेता है उनके जो बेटे थे उन्होंने एक किसान तीन से चार जो किसान थे उनके ऊपर ट्रैक्टर या गाड़ी चलाई थी। वहीं वो कह रहे हैं कि उनको इंसाफ मिलना चाहिए, उनको उनके जो बच्चे हैं उनको नौकरी मिलनी चाहिए। आपको क्या लगता है?
बिल्कुल मिलनी चाहिए, बिल्कुल न्याय मिलना चाहिए। इस देश के अंदर न्याय मिलना चाहिए। जब कोई अपराधी है तो उस अपराध की उसको सज़ा मिलनी चाहिए।
जी।
दूसरा बात यह है कि किसानों के ऊपर जब गाड़ी चढ़ी उसके बाद किसान आंदोलन भी रहा। आंदोलन में तम, हमारे किसान ने अपनी शहादत दी। एक बार भी उनकी शहादत के लिए भाजपा की सरकार ने दो मिनट का मौन भी रखना उचित नहीं समझा। तो उनकी मंशा बिल्कुल साफ है कि वो किसान हितैषी हो ही नहीं सकते। ये मैं बिल्कुल क्लियर कर दूँ आपको।
अच्छा, तो आपने अगर अब देखा होगा कि किसान आंदोलन में जो बहुत सारे किसानों के ऊपर केस दर्ज हुए थे, आपको क्या लगता है कि अभी तक वो केस वापस नहीं लिए गए हैं, तो ये किसानों के साथ अन्याय है या फिर एक तरीके से उन्होंने कानूनों का पालन किया है?
जब नरेंद्र मोदी जी टेलीविज़न पर आकर के ये बोल चुके हैं, इसमें किसानों के जो बिल, जो कानून ये लेकर आए थे वो वापस ले चुके हैं, और वो मान चुके हैं कि हाँ गलती हुई है।
हम्म।
तो ये जो सारा इन्होंने किसानों के ऊपर जो केस मुकदमे लगाए हुए हैं, मेरे को लगता है अब सरकार को वापस लेने चाहिए, वो ख़त्म करने चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं वो स्वीकार कर रहे हैं ना कि गलती हमारी है।
हम्म। हम्म। जी।
जब गलती उनकी है तो किसान उसका भुगतान क्यों करेगा?
हम्म।
बिल्कुल नहीं करेगा, उनको लेने चाहिए वापस, सारे मुकदमे वापस होने चाहिए। जब बड़े बड़े नेताओं के मुकदमे वापस हो रहे हैं तो देश के किसान के मुकदमे वापस क्यों नहीं हो रहे हैं? क्या देश का किसान इस देश के लिए क्या नहीं करता है? हम तो रजाई में सो जाते हैं सर्दियों में, पर किसान अपनी खेत के अंदर अनाज को ठंड के अंदर, पाले के अंदर भागा फिरता है, अपनी फसल की रक्षा करता है वहाँ कि कोई उसको जानवर ना ख़त्म कर दे। तो ऐसे किसान के लिए इनके दिल में कोई दया भावना नहीं है।
चलिए हम इस जो कार्यक्रम का है इसका समापन एक जिस मुद्दे के लिए हमने ये इतनी बड़ी डिबेट करी है उसी पर ही समाप्त करेंगे। एमएसपी को लेकर किसानों का यह मत है कि जो एमएसपी है वो सिर्फ एक नियम, एक तरीके से एक नीति है, नीति है और उसको आने वाले समय में सरकार कभी भी मतलब हटा देगी। तो जो किसान है उनको उनको ये डर लग रहा है कि जो एमएसपी है वो हटा दिया जाएगा। अगर किसानों के लिए अगर ये कानून बनता है तो वो कोर्ट में जाकर अपने हक के लिए लड़ सकते हैं। आपको क्या लगता है कि ये किसान जो प्रदर्शन कर रहे हैं वो अपने हक के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, वो गलत है या सही है?
एक हम अक्सर आंदोलनों में देखते हैं, कहा जाता है हम अपना अधिकार मांगते नहीं किसी से भीख मांगते।
हम्म।
ये लोकतांत्रिक नारा है एक प्रकार से।
जी। हम्म।
अधिकतर आंदोलनों में मैं सुनता हूँ, मैं काफ़ी आंदोलनों को आंदोलनों में जाता हूँ, देखता हूँ, तो अपनी बात कहना इस देश के अंदर ये लोकतांत्रिक प्रक्रिया का हिस्सा है और ये हमारा राइट है, हमें अपनी बात कहनी चाहिए।
जी। जी।
जहाँ कानूनी प्रक्रिया की बात है तो कानून पे हमें पूरा भरोसा है, अपने न्यायालयों पे हमें पूरा भरोसा है और हम ये लड़ाई लड़े लड़ रहे हैं और निश्चित ही हम ये लड़ाई जीत।
एमएसपी को लेकर है कांग्रेस पूरे तरीके से समर्थन में नज़र आ रही है। जो एमएसपी किसान आंदोलन कर रहे हैं उसमें उन्होंने जो rahul gandhi जी है उन्होंने पूरा सपोर्ट दिखा दिया है। तो आप बताइए, आपको क्या लगता है कि कांग्रेस किसानों के लिए सच में कुछ ऐसा करेगी जो मोदी सरकार नहीं कर पाई?
आपने जो सवाल पूछा ये बिल्कुल गोदी मीडिया वाला सवाल था आपका। आपने कहा कि कांग्रेस ऐसा करेगी, कांग्रेस ने किया है। कांग्रेस ने किसानों के कर्जे माफ़ किए, कांग्रेस ने, rahul gandhi ने भट्टा परसौल में यात्रा करी, किसके लिए करी?
जी। जी।
किसानों के लिए करी। देश की मोदी सरकार ने अपने चुनिंदा मित्रों के कर्जे माफ़ किए हैं और कांग्रेस पार्टी ने किसानों के कर्जे माफ़ किए। तो ये जो गोदी मीडिया वाला सवाल आपने किया है, ये बिल्कुल आप, मुझे ऐसा लगता है प्रतीत।
हमसे बातचीत करने के लिए और हमारे ऑडियंस को अपने जो व्यू, जो पॉइंट ऑफ व्यू बताने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट कार्यक्रम में मिलते हैं हम इनसे कुछ अलग टॉपिक पे। नमस्कार।